फ्रेंड्स, आज हम बात कर रहे हैं trident लिमिटेड की। trident लिमिटेड में लगातार बहुत ही ज़बरदस्त तेज़ी बनी और फिर गुरुवार के दिन तेज़ी में ब्रेक लग गया और लग गया टेन परसेंट का लोअर सर्किट और फिर हो गया पैनिक माहौल शुरू। लोगों को समझ में नहीं आ रहा था कि अब क्या किया जाए, लेकिन फ्राइडे को फिर बाजी पलट गई। आगे अब जो संभावना है वो तेज़ी की बन रही है, क्योंकि फ्रेंड्स आज जो मैं आपको एक डाटा शेयर करने वाला हूँ जिससे आपको समझ में आ जाएगा कि आने वाले समय में हंड्रेड परसेंट इसमें तेज़ी बनेगी, क्योंकि इसका जो रिजल्ट है वो आराम से शानदार आएगा, पॉजिटिव रिजल्ट आएगा और पहले से बेटर रिजल्ट आएगा और उसके पीछे जो वजह है वो मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से पता चल जाएगी। और साथ में अब आपको इस लेवल पे क्या करना चाहिए, जिसने अभी तक इन्वेस्टमेंट नहीं किया क्या वो इस लेवल पे कर सकता है, और जिसको अच्छा खासा प्रॉफिट हो रहा है क्या उसे प्रॉफिट बुक करके बाहर निकल जाना चाहिए। तो वो सारी की सारी जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से मिल जाएगी, तो पूरा वीडियो देके स्किप न करें। चलो फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस बी दवे और मेरे चैनल Online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। सबसे पहले हम फ्रेंड्स फ्राइडे के दिन के कारोबार को एक बार देख लेते हैं। स्टॉक 14.25 पर ओपन हुआ, फिर उसके अंदर गिरावट शुरू हो गई और जैसे कि गुरुवार के दिन लोअर सर्किट लगा था इसलिए उसमें एक पैनिक माहौल बन गया और ये लो में चला गया 13.40 के, लेकिन फिर निचले लेवल से बाइंग शुरू हो गई क्योंकि काफ़ी प्राइस नीचे आ चुकी थी और इस वजह से निचले लेवल से लोगों ने खरीदारी शुरू कर दी, इसलिए फिर से उस पर प्राइस बढ़ गई और ये हाई में चला गया 15 के। और एंड में जो इसकी क्लोजिंग आई है वो है 14.65 के करीब 1.03 परसेंट अप पर क्लोजिंग है। वॉल्यूम भी अच्छा खासा हुआ था। बीएसई में करीब one crore forty four lakh eighty seven thousand की वॉल्यूम हुई और सामने seventy two lakh eighty six thousand की डिलीवरी उठाई गई और डिलीवरी का परसेंटेज है 50.29 परसेंट, यानी 50 प्रतिशत डिलीवरी बेस काम हुआ है। ये एक पॉजिटिव सिग्नल है, यानी लोग इसमें डिलीवरी अभी भी उठा रहे हैं, इसका मतलब आगे तेजी की संभावना बनेगी ही बनेगी। बात कर लेते हैं एनएससी की। Eight crore thirty six lakh sixty thousand का वॉल्यूम हुआ है और सामने two crore sixty one lakh seventy nine thousand की डिलीवरी उठाई गई है और डिलीवरी का परसेंटेज है thirty one point two nine percent, यानी एनएससी में भी अच्छा खासा है डिलीवरी बेस काम भी हुआ है, वॉल्यूम भी बहुत ज़बरदस्त है। तो इससे ये लग रहा है कि फिर से इसमें मंडे को और तेजी की संभावना बन रही है। अब चलेंगे हम इसके उस डाटा की तरफ जिससे हमें पता चलेगा कि इसमें तेजी क्यों बनेगी। trident लिमिटेड के प्रमोटर ने क्वार्टर टू के दरमियान अपनी जो होल्डिंग थी उसको बढ़ाई थी 71.07 से उसको कर दिया था 71.84 परसेंट। और अब जो क्वार्टर थ्री का जो डाटा निकल के आ रहा है उसमें फ्रेंड्स बहुत ही चौंकाने वाली बात सामने आई है। प्रमोटर ने अपनी हिस्सेदारी और ज़्यादा बढ़ा दी है और बहुत पहले से ज़्यादा बढ़ा दी है, यानी जो उसकी पुरानी होल्डिंग थी 71.84 की उसको बढ़ाकर उन्होंने कर दिया है 73.02 परसेंट। बहुत ही ज़बरदस्त मात्रा में अपनी प्रमोटर ने होल्डिंग को बढ़ा दिया है, यानी बहुत बड़ी मात्रा में अपनी हिस्सेदारी को बढ़ाया है, जो ये साबित करता है कि प्रमोटर बहुत ही मजबूत है और उन्हें अपनी कंपनी की परफॉर्मेंस पर पूरा भरोसा है, इसलिए वो लगातार अपनी होल्डिंग को बढ़ा रहे। प्रमोटर की होल्डिंग की लिमिट होती है 75 परसेंट, उससे ज़्यादा लिस्टेड कंपनियों में प्रमोटर अपनी होल्डिंग नहीं रख सकते। यानी आने वाले क्वार्टर फोर तक प्रमोटर अपनी हिस्सेदारी 75 परसेंट तक की होल्डिंग पूरी कर लेंगे, यानी वहाँ तक अपनी पहुँचा देंगे। इससे ये साफ जाहिर होता है कि कंपनी का कामकाज बहुत ही शानदार तरीके से चल रहा है और क्वार्टर थ्री के रिजल्ट में इसको ये जो परफॉर्मेंस है वो दिखाई देगी। फ्रेंड्स, क्वार्टर टू में म्यूचुअल फंड ने अपनी होल्डिंग बढ़ाई थी, पहले बिल्कुल नहीं थी, यानी जीरो परसेंट थी, उसे zero point zero two percent किया था। लेकिन क्वार्टर थ्री के दरमियान अपनी म्यूचुअल फंड ने अपनी होल्डिंग को zero point zero two percent से घटाकर zero point zero one percent पर ले आए, यानी उन्होंने अपनी होल्डिंग को घटा दिया है। लेकिन इसमें चिंता करने वाली कोई बात नहीं है। म्यूचुअल फंड एक्चुअल में लगातार दो महीने से अपनी सारे के सारे सेक्टर में अपनी होल्डिंग बेच रहे और वो अपना प्रॉफिट बुक कर रहे, क्योंकि ऑलरेडी वो बहुत ज़्यादा प्रॉफिट में है और अब वो लगातार अपनी प्रॉफिट बुक कर रहे हैं और उन्हें आखिर अपनी प्रॉफिट जो है अपने इन्वेस्टर को वापस पास ऑन भी करना है, इसलिए वो अपनी जो होल्डिंग है उसमें काफ़ी प्रॉफिट मिल चुका है, तो वो अपनी होल्डिंग को बेच के अपने जो इन्वेस्टर है उनको अपना उनका प्रॉफिट लौटा रहे। और इस वजह से trident के अंदर भी म्यूचुअल फंड की कम हुई है। तो इसमें कोई घबराने वाली बात नहीं है, कोई टेंशन वाली बात नहीं है, क्योंकि म्यूचुअल फंड तो लगातार सारे के सारे सेक्टर में से अपनी होल्डिंग कम कर रहे हैं। और फ्रेंड्स, क्वार्टर टू में एफआईआई ने भी अपनी होल्डिंग को घटाया था। उन्होंने 1.68% से घटाकर 1.6% कर लिया थी अपनी होल्डिंग को, लेकिन क्वार्टर थ्री के दरमियान उन्होंने अपनी होल्डिंग को बढ़ा दिया। ये चौंकाने वाली बात है, एफआईआई ने अपनी होल्डिंग को बढ़ा दिया है। जो 1.6 से उन्होंने वापस 1.61% पर ले आए हैं, यानी जो उन्होंने क्वार्टर टू के दरमियान अपनी होल्डिंग को घटा दिया था उतनी होल्डिंग लगभग वापस उन्होंने क्वार्टर थ्री के दरमियान बढ़ा दी है। यानी उनको trident लिमिटेड के शेयर पर पूरा भरोसा है, इसलिए उन्होंने इन्वेस्टमेंट किया है trident लिमिटेड के शेयर में। तो एफआईआई तो बहुत ही जानकार तजुर्बेकार लोग होते हैं और उनको बहुत ज़्यादा नॉलेज है मार्केट का, और वो ऐसी जगह पे इन्वेस्टमेंट करते हैं जहाँ पे उनको कम समय के अंदर अच्छा प्रॉफिट मिले, और इस वजह से एफआईआई ने अपनी होल्डिंग जो है बढ़ा दी है क्वार्टर थ्री के दरमियान। फ्रेंड्स, क्वार्टर टू के दरमियान इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर ने भी अपनी होल्डिंग को 2.66% से घटाकर 2.5% कर दिया था, यानी क्वार्टर टू में इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर ने भी अपनी होल्डिंग को घटा दिया था, परंतु इस बार क्वार्टर थ्री में अपनी होल्डिंग को उतना ही रखा है, यानी उन्होंने अनचेंज किया है अपनी होल्डिंग को। तो इससे एक बात साफ जाहिर होती है कि उनको भी भरोसा है यहाँ के बड़े इन्वेस्टर को, trident लिमिटेड का स्टॉक बहुत ही शानदार है, इसलिए वजह से उन्होंने इस बार होल्डिंग नहीं घटाई, जबकि क्वार्टर टू में उनकी होल्डिंग घटी थी। यानी इस बार जो है लगभग क्वार्टर टू से क्वार्टर थ्री का पलड़ा जो है वो भारी लग रहा है। यानी इस बार देख लो आप, प्रमोटर ने अपनी भी होल्डिंग बढ़ा दी है, एफआईआई ने भी होल्डिंग बढ़ाई है, और साथ में इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर जो है उन्होंने भी अपनी होल्डिंग को अनचेंज रखा है, सिर्फ म्यूचुअल फंड ने होल्डिंग घटाई है, वो उन्होंने सब जगह पे घटाई है, तो इसमें कोई घबराने वाली बात नहीं है। म्यूचुअल फंड की तो होल्डिंग दो महीने से वो सैलरी बने हुए हैं, वो लगातार अपनी सेलिंग कर रहे हैं, तो इस वजह से ये लग रहा है कि लोग इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं trident लिमिटेड के स्टॉक में, इसलिए ज़बरदस्त तेज़ी आपको दिखाई देगी और साथ में रिजल्ट भी बहुत ही शानदार आने वाला है। गुरुवार को टेन परसेंट का लोअर सर्किट लग गया था, परंतु शुक्रवार को लोअर सर्किट नहीं लगा और यह स्टॉक की मजबूती को दिखा रहा है, क्योंकि ऑलरेडी इसमें प्रॉफिट बुकिंग अच्छी खासी हो चुकी है। प्राइस जो है हाई में गई थी 16.95 के और फिर ये लो में चली गई 13.40, यानी काफ़ी लोगों ने प्रॉफिट बुक किया, अच्छा खासा इसमें नफ़ा मिला लोगों को और निचले लेवल से लोगों ने फिर से बाइंग शुरू हो गई और इसलिए प्राइस फिर बढ़ गई। और अब क्वार्टर थ्री के रिजल्ट की डेट भी डिक्लेयर हो गई है, 18 जनवरी को इसका रिजल्ट आ जाएगा, यानी इसमें अब गिरावट की ज़्यादा संभावना नहीं दिख रही है। परंतु जितनी बड़ी तेज़ी अभी तक आई है उतनी बड़ी तेज़ी इसमें अब नहीं दिख रही है। जो भी है अब थोड़ा स्टेबल होगा स्टॉक, ज़्यादा आप इसमें ज़्यादा गिरावट नहीं देख पाएंगे, लेकिन बहुत बड़ी तेज़ी भी नहीं देख पाएंगे। हाँ, लेकिन क्वार्टर थ्री का रिजल्ट डिक्लेयर हो जाएगा और रिजल्ट अगर दमदार आया तो उसके बाद ज़बरदस्त रॉकेट की गति से यह शेयर फिर से दौड़ने लगेगा। लेकिन तब तक जो है एक रेंज के अंदर ये आपको दिखाई देगा स्टॉक। अब जो इसकी रेंज बनी है वैसे वो है ट्वेल्व से लेकर सेवनटीन की रेंज है और इस रेंज के अंदर आपको क्वार्टर थ्री के रिजल्ट तक ये दिखाई दे सकता है। और अगर लोगों के कम्युनिटी सेंटीमेंट की अगर बात करेंगे तो 79% लोग इसको बाय की कॉल दे रहे हैं, 14% इसके सेल की कॉल है और 7% होल्ड की कॉल है। तो 79 और 7 को अगर जोड़ दे तो 86% आउट ऑफ 100, 86% लोग इसको लेना पसंद कर रहे हैं। इस वजह से लग रहा है कि trident लिमिटेड में लोगों की बहुत ज़्यादा पसंद है और क्वार्टर टू का रिजल्ट भी इसका दमदार आया था, जबकि लॉकडाउन लगा हुआ था क्वार्टर टू के दरमियान, उसके बावजूद भी इसने अच्छा रिजल्ट दिखाया, क्वार्टर इसकी परफॉर्मेंस अच्छी थी। तो अब क्वार्टर थ्री के दरमियान तो सारा लॉकडाउन खुल चुका है, तो पर डेफिनेटली जो रिजल्ट है वो अच्छा आएगा। सामने से क्लेरिफिकेशन दिया गया कंपनी की तरफ से कि हमने ऐसी कोई अनाउंसमेंट नहीं की है और हमने हमको पता नहीं कि ये क्यों प्राइस बढ़ रही है, लेकिन जो अंदर की बात है कि प्रमोटर अपनी हिस्सेदारी बढ़ा रहे तो कुछ तो दमदार है उसकी परफॉर्मेंस, इसी वजह से वो अपनी हिस्सेदारी को बढ़ा रहे। तो इसी का असर है कि शेयर में बहुत तेज़ी बन रही है और उनके कहने से भी तेज़ी रुक नहीं पा रही है, तो इसमें तेज़ी अभी और बनेगी। और फ्रेंड्स, अगर आपको एक साल के लिए अगर इन्वेस्टमेंट करके रखते हो तो आप इसमें मालामाल हो सकते हो, बहुत ही ज़बरदस्त आपको परफॉर्मेंस इसकी देखने को मिलेगी और प्राइस ऐसी होगी कि आप मान नहीं पाओगे इतनी प्राइस इसकी बढ़ेगी। लेकिन फ्रेंड्स, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से एक बार एडवाइजर ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने ये वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friend.